कि आपको सिंपल्ब्लाउज की सिलाई करना सिखाऊंगी यह हमारा सिंपल ब्लाउज है इसको पहले ही कट कर लिया है इसकी कटिंग आप मेरी पिछली वीडियो भी जाके देख सकते हो तो इसके बाद यह पटी है यह पिछलब हागे यह आगे कब आगे तो हम आगे के बाग से शुरू करते हैं तो इस में पर क्या करना होता है यह प्लेटे हम लगा रखी है सबसे पहले में में प्लेटे डालनी होती है तो इस पिलोटों को दाल दिए सब्सक्राइब पहले हम इस पिली भी द्रगाते हैं तो इस पिली देखाने बिए सब्सक्राइब बंगाते हैं बुद्पाइब प्रगाने देखाने प्रगाते हैं यह देखुआ यह कब यह चाहनु रहा है यह दो इसे हम दुख दी नहीं दुख नहीं यह दोनों हिस्ते हम ने तैयार करें लिए प्लेटे लगा कर दोनों हिस्तों की प्लेटे बराबर आजे गल्ला भी बराबर आजे अब हमें यह लगाएं दोनों पट्टिया हमें लगाने आजे की रूप गी तो इंगी तीकी लगाने प्लेटे हात्यों में आजे आजे लगाने पट्टिया में थुदू बड़ी उंकानी थे इस पट्टी के उपर हमें थोड़ी तूरी में एक सिलाई लगाने तके मट्टी दब जाओ पटी कर आद बारती नुस्यमक ततरी के शला की चसय करलाई और ये पीच्छे वली सिलाई अब इसको फोल्ट करें तरीकी से फोल्ट करना है थोड़ा सा फोल्ट यहां से तो पॉइंट थोड़ा सा फोल्ट हमें ऐसे लिना है और इसको एक बार और मोड़ देना है पाच नमगें के यहां से पीचों के टाकर लगाना है वह संदिट के टाकर लगाना है इस पट्टी लगाएं इस पट्टी को नीचे से शुरू करते हैं उसको गले पे से शुरू करते हैं इसको भी हमें ऐसे दवाना है और दूसरी पट्टी को फॉल्ड करना है इपना सा हमें इसको फॉल्ड करना है पट्टी में और दूसरे राउड में इस तिलाई के उपर ले रूँए इस सिलाई दूपर ये पट्टी हमें फोल्ड करनी हो और ऐसे करके इसमें सिलाई लगानी है ये सिलाई हमारी देखों पट्टी तो परावर हैं इसको कट कर देए अब ये पट्टी लागने से हमारा गला उखना है उखनाई रहता लेकिन पट्टी भूख वाली जब पट्टी हम लागाते तो ये गला गट जाता है इसकी थोड़ी सी कटिंग हमें पुलाई ना कर देंगे को कर देए जे ना कर देए जाता है तो ये गला गट त्टी जाता है जाता है को तो परावर कर दो टेए लुखो लाग़े, में दो जो हीतिला भाग़ दोन्हेंस्य और नैं repli अजसान है किreibt मिलत ही वहागना, स्वर्द आराटना, वहाऊंगार ही जस खेले, आपनो, वीघे एक सेवीय तर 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 तुप ये शोल्डर जोल लिए हो ताम हमेन की पट्टी लगानी हो ये बारी पाइपिंग बारी पट्टी हमने कमास किये आदा इंच कपण में बहार चोड़ना है गल्ले से बहार और इस पर सिला ही लगानी है अब बार लगाते हुए इसला ही लगानी है अलका साइस पिके चार देला है पक्टी और और पूरी पत्ती इस में शिल देगी और इसको सिलते हैं कि अ हुआ अ हुआ हुआ है झाल झाल यह मरत पट्टी लगते हैं इधर भी थोड़ा साँ आधाईच कपड़ एक्स्टा रगें पट्टी भू करणने मिली अविशनी जो एक्स्टा कपड़ा है पट्टी में थोड़ा काड़ें अगर में क्या घरना है यह जहां घर गुलाई है हमारे डैक वाले गले पर आगे वाले गले पर दो चार गुलाई आती हैं और यह चालों पर हमें अलखलका कट लगाना है केजी का इस पर किसे अपर कट लगा देना है तक वाले पर गुलाई वाले ज़गे पर चाहां हमारे प्लाउज की गुलाई आती है अब हाँ जी है कट लगाना है लगवा 3-4 पिंग चार कट लगाना है अच्छी अंदर का कप्रा खुल जाता है किस तरीकिसा में कट लगने यह हैं अट आगे गुलाई वाले सुपर कट लगा दिया मैं आपको एक बार पता दो देती हूँ पत्ती में नहीं सिंगल लगाई है आप चाहो तो इसको एसी डवल करके भी सिल सकते हो एसी डवल लगाके इसी लगाके फिर आपको इसको फोल्ड कर सकते हूँ आपको एसा अच्छा लगे आप पत्ती वैसे लगा सकते हूँ और आपको अगर डवल लगाना नहीं आता तो मैं आपको किसी और प्लाउच में डवल लगाते हूँ सबसे पहले हमें इससे फोल्ड करना है आगे से इससे पर इससे फोल्ड करना है फिर एक फोल्ड ऐसे करना है और दूसरा फोल्ड अभी इससे लाई के उपर कर दें पर आप जितनी चोड़ी पट्टी रखना चाहते हो बारीक चाहते हो बारीक रखना चाहते हो इससे पर आपको एक साइज की लेनी इस तरहाते पर्टी झाल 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 याल जाल झाल यह लग दे हैं इसी तरह हम दूर्ची वली बाज़े को जोड़ लेंगे अब हम इस तरह इस को भी डोड़ लेंगे अब हम इस तरह इस को भी डोड़ लेंगे अब हम इन तुर्पन के लिए अब हम की तुर्पन के लिए तो यहां से हमें इतना सब वॉल्ड और एक बार और करना फिर अब डोनों पाज़ों पे हम इस तरह से करेंगे और गच्च लगादेंगे इस तरीके से हमने दोनो लाजी परसीक लेंगे इसकी मोली क्या रेंच के लिज़ी तो साडी पांच च्च की में इसमें फिटिंग देनी इस वाली फिटिंग इना पहले ससे पहले क्या करना है किनारी किनारी उहां देनी है नो दोलों तरफ यह सब्सक्राइब किनारी एकराइब मॉट्डे वाली न याम की अगold को जब लटा जो सब्सक्राइब देखें निवेड़ सब्सक्राइब का रहा है इसी तरह दुर्जी वाली शिलाई भी देनी है यह दी जो एक शिलाई से शिलाई भी ला देनी है इसी तरह इस वाली की सपाई कांगी एक्सचा तप्रम निकाल देना है अब यह दोनों टाके हमने लगा लिए रष्ट शिलाई हमने इस पर कर लिए बाजू के वारे में पता देते हूं आपको फुली क्यों लगाए यह फुली हमीसी लगाते ताकि हम कभी भी इसे लूच और टाइट कर सकते हैं अब हम मन चाहे जितनी से लाई कभी भी खोल सकते हैं यह लगा सकते हैं अगर हम बंद बाजू इसमें लगाएंगे तो वह फिक्स हो जाती है उसके बाद हम कभी भी अपने फिटिंग को सेट लही कर सकते हैं अगर आप चाओ तो मैं अगली वीडियो में आपको बंद बाली बाजू भी बटा दून्याओ अब हमें इस नीचे से फोल्ड करते हैं तो हम फिटिंग वाला टाका बाद में देंगे पहले इसको फॉल्ड कर लेंगे सबसे पहले हमें इस बश्ट वाली सिलाई पर इसे फॉल्ट करना है एक इंची हमने एक्ष्टर लिया था इस परीके से हमें इसे फॉल्ट कर देना है कच्छी सिलाई करना है हमें वसीन की इस तरह किसे बट्टी फॉल्ट हो दें हमें फिटिंग अठागा लगावें अठाइस की कमर जी फॉल्ट में फिटिंग अठागा लगाना है यहां से हमें फिटिंग अठागा लगाना है तो यह अठाइस थी यह अठाइस हमारी यहां इदर हो रही है अब हमारे पास यह इतना एक्स्ट्र कपड़ा है यह अमने मार्जन लिया हुआ था वही कपड़ा तो हमें इसे क्या करना यह वाली पढ़े जो भढ़के पट्टी लगते इसे छोड़ देनी और इस तरीके से कि लिए कि चार वार इसको फोल्ड करना यह अब यह देख लू हुमारे कितना एक्षा यह है हमने संबाजन कंशन कपड़ा लिया था तो नहीं हो में थोनों तरप रहले बैंदेंचीएक आपकर दीना है यह जो उपने फर्स्ट शिलाई की थी किनारे बली दोनों को कट कर लेना है इसके बाद हमें यहां पर देखो हुंने फिटिंग का आखा भी इधर ही लगाया था और यहां इसे हमें इस पर शिलाइगर देगे नहीं है प्रेटी फिटिंग डाकर डेटेट इंची पर लगा लाएं युदू साधिक माच बैट्टी येदर की साधिक माच लखाएं तर्पी यसी फिटिंग कटाकर लगा देए तर्पी फिटिंग लगाने के बाद लेकिए हमें पाजों में कितनी गुजाइस निलती है खुली बाजों में में पुजाइस में जाती है कि इसे हम कभी भीन एक टाइम अपके जलाओज को यह कुछ और टाइट कर सकते हैं तो यह मारे खुलाओज से लिए सिपर खुलाओज हमारा तैयार है कि दूर पड़ती है हमारी आई रुकी कि यह भी वराबर आ रही है तो गलाबी हमारा कोल है इसके पहालने वाले बड़ती है पूरी यह को लगा देते हैं क्टेश पहालाब डागे यह प्यास कर देते हैं क्टेश से खुलाबाज कोलाब भी यह भी यह यह है अबरो बड़ती है पुलाब यह बड़ती है कर दो इसी तरह हमारे इस इपल क्लाउड तेया रहे तो आपको कैसी लगी हमारे इस सिलाई से खाला उमीद है आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा होगा अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए